jairam mahto की पार्टी यानी जे एल केम का बिखराव लगातार जारी है और उसी सिलसिले में जैसे ही Rizwan krantikari जे एल केम छोड़ जेएमएम में शामिल होते हैं तो इसका जो सनसनीखेज पूरे झारखंड में मच जाता है, खूब चर्चा होने लगती है। उसी सिलसिले में हम इस वीडियो के माध्यम से, इस रिपोर्ट के माध्यम से आप लोगों के बीच लाए हैं कि आखिर लोगों को आप क्या प्रतिक्रिया रहा है। हम लोग सोशल मीडिया वाले हैं, सोशल मीडिया पर ज़्यादा फोकस करते हैं और ख़ास करके कमेंट पर ज़्यादा फोकस करते हैं और वहीं से जो है हकीकत प्रतिक्रिया नज़र आती है और वहीं से हम लोग को सवाल भी पता चल जाता है और जवाब भी पता चल जाता है। तो आइए इस रिपोर्ट के माध्यम से देखिए कि लोग किस प्रकार प्रतिक्रिया दे रहे हैं अपने कमेंट के माध्यम।
ये वही वीडियो है जब Rizwan krantikari जेएमएम में शामिल हुए थे, तो इस वीडियो के माध्यम से मैंने इन्फॉर्मेशन देने का काम किया था और यही वीडियो का, इसी वीडियो का कमेंट हम पढ़ेंगे। कमेंट में सबसे पहले हम टॉप कमेंट पढ़ेंगे जो इस वीडियो में टॉप पर ट्रेंड कर रहा है, जो जो कमेंट। सबसे पहला कमेंट है वो भी निज़ामुद्दीन अंसारी की तरफ से आया है। अब इसका क्रांतिकारी कहना गलत होगा, अब इसे धोखेबाज रिजवान कहिए। आप सभी को पता होगा कि Rizwan krantikari का नाम अकील अहमद है और उनको निक नेम Rizwan krantikari है, यानी उनका टाइटल में क्रांतिकारी लगा हुआ है और उन्हीं से इनका कहना है कि इनका क्रांतिकारी कहना अब गलत होगा, इसे धोखेबाज रिजवान कहिए। ये निज़ामुद्दीन अंसारी जी का कमेंट है। अब अगला कमेंट की ओर बढ़ते हैं, पुष्पा देवी जी की तरफ से आया है। इनका कहना है रिजवान भ्रष्टाचारी कहिए, क्रांतिकारी के नाम को बदनाम मत कीजिए। इनका भी वही कहना है और इनका एक प्रतिक्रिया आया है, इनका एक रिप्लाई आया है। इनका कहना है क्या तुम सर्टिफिकेट बांट रहे हो कि कौन जो है क्रांतिकारी है और कौन क्रांतिकारी नहीं, मतलब एक दूसरे के आरोप प्रत्यारोप यहाँ भी कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स के माध्यम से भी चलते रहता है। अगले कमेंट की ओर हम बढ़ते हैं। सच्चे सिपाही मत बोलिए, दोगला है। और एक बात जान लीजिए, सच्चे सिपाही कभी दोगला नहीं होता है, फिर चाहे जान क्यों न चली जाए। ऐसे ऐसे प्रतिक्रिया आए हैं। अगले प्रतिक्रिया की ओर बढ़ते हैं जो राजेश महतो की तरफ से आए हैं। टाइगर jairam mahto जिंदाबाद, जेल कैंप पार्टी जिंदाबाद, यानी जिंदाबाद और समझिए कि समर्थक लोग इस प्रकार यहाँ लिख रहे हैं। अगला कमेंट की ओर बढ़ते हैं। इन्होंने झारखंड वासी को धोखा दिया है जिसे माफ़ नहीं किया जा सकता। टाइगर jairam mahto जिंदाबाद। क्या इनका बात सही है, यह भी कमेंट में आप बता सकते हैं। और इनका प्रतिक्रिया भी आया है, इनमें कोई रिप्लाई किया है। आदिवासी महतो पार्टी से सावधान रहें, jairam mahto महतो लोग एकजुट कर रहे हैं, दो तीन सीट जीतकर एसटी में शामिल होने में कोई कसर नहीं छोड़ेगा, इसलिए जेल के हमको वोट नहीं कर रहा है। आदिवासी एकता जिंदाबाद, यानी इनके बातों से पता चलता है कि ये आदिवासी हैं और इनको जेल के में, में वोट करने से लोग को मना कर रहे हैं, क्योंकि जेल के में यदि दो तीन सीट जीत जाते हैं तो वे एसटी में शामिल होने का काम करेंगे, ये इनका कहना है। इनमें प्रतिक्रिया देते हुए एक आदमी ने लिखा है, जिस दिन सिर्फ महतो को लेकर चुनाव में आएंगे कम से कम दस सीट अवश्य जीतेंगे। तो यहाँ भी जोरदार लड़ाई हो रहा है। खैर अगला कमेंट की ओर बढ़ते हैं।
अपना दोगला नस्ल दिखा दिए रिजवान अंसारी। ये रामजीत कुमार जी का कहना है कि जो है इस प्रकार आरोप लगा रहे हैं। अगला कमेंट है, गिरगिट को रंग बदलने में समय नहीं लगता। ये बड़ा कमेंट है। आगे बढ़ते हैं, टाइगर अभी जिंदा है, टाइगर अभी जिंदा है। और इनका प्रतिक्रिया को रिप्लाई में कोई लिखा है, टाइगर टाइगर सो जाएगा, खेला हो गया, सपना देख रहे हो, यानी यहाँ लड़ाई चालू है। अगला कमेंट के और बढ़ते हैं। अब यहाँ के वोटरों जेएमएम छोड़ किसी को वोट देना चाहिए। ये कह रहे हैं, सजेशन दे रहे हैं कि जेएमएम छोड़ किसी को वोट दीजिए, लेकिन जेएमएम को मत दीजिए। ये जो है टॉप कमेंट है यहाँ के प्रतिक्रिया, यही वो ओरिजिनल प्रतिक्रिया है। जब हम लोग ग्राउंड रिपोर्ट में उतरते हैं, ग्राउंड रिपोर्ट में रिपोर्ट करने के लिए जाते हैं, प्रतिक्रिया लेने के लिए जाते हैं, तो वहाँ लोगों के अंदर घबराहट होती है क्योंकि माइक लगा हुआ रहता है, कैमरा लगा रहता है। लेकिन यहीं जो है असली प्रतिक्रिया निकल के आता है। यहाँ इंडिपेंडेंट होकर के जो है अपना भड़ास निकालते हैं और लिखते हैं। अगला खैर अगला कमेंट की ओर बढ़ते हैं। यहाँ लिखा हुआ है रमेश महतो की तरफ से, hemant Soren खुद अपने परिवार के लिए चिंता कर रहे हैं भाई, उसमें झारखंड की चिंता सिर्फ दिखावे मात्र है, भ्रष्टाचार अब सिलसिला जारी रहेगा। यह बड़ा आरोप है जेएमएम के hemant Soren पर कि वो अपने पति पत्नी की चिंता कर रहे हैं। अगला कमेंट की ओर बढ़ते हैं। रिजवान अंसारी पैसा कमा लिया लेकिन इज्जत दोबारा नहीं मिलेगा, यह बड़ा आरोप है रिजवान क्रांतिकारी पर। अगले कमेंट की ओर बढ़ते हैं। झारखंड मुक्ति मोर्चा जिंदाबाद, यानी जेएमएम के समर्थक भी ये जो है इस प्रकार जिंदाबाद का नारा यहाँ भी लगा रहे हैं और लिख रहे हैं। अगले कमेंट की ओर बढ़ते हैं। अभी तो कोई नहीं बोल रहा है जेएमएम पार्टी तोड़ तोड़ता है, यह सिर्फ लगता है भाजपा पर ही लागू होता है। मतलब इनका कहने का मतलब है कि जब भाजपा किसी को जोड़ता है तोड़ता है तो उन पर आरोप लगता है कि भाजपा दूसरे को तोड़ता है। अब जेएमएम वो काम कर रही तो उन पर आरोप क्यों नहीं लग रहा है। आगे कमेंट की ओर बढ़ते हैं। लिखा हुआ है, रिजवान को भले अपने माता पिता ने पैदा किया हो लेकिन उनको पहचान जेबी केसेस jairam mahto ने दिया। एक बहुत बड़ी प्रतिक्रिया है। और क्या सच में रिजवान क्रांतिकारी को पहचान जो है जेबी केसेस से मिली है? यह कमेंट बॉक्स में आप लोग जरूर बताइएगा। अगले कमेंट की ओर बढ़ते हैं। टाइगर jairam mahto को कोई नहीं बिगाड़ सकता। जो रिजवान सोच है जयराम jairam mahto को गिराने के लिए सोचता है वो खुद गिर जाएगा। मतलब इनका कहने का है कोई इनको बिगाड़ नहीं सकता है, उनको जो गिराने के लिए सोचेगा वो खुद गिर जाएगा। ये उनको समर्थक हैं। अगला कमेंट की ओर बढ़ते हैं। ओनली फॉर जेएमएम जिंदाबाद, यानी सभी के यहाँ प्रशंसक पहुंचे हुए हैं और आपस में सब लड़ भी रहे हैं एक दूसरे से। आगे बढ़ते हैं। इस प्रकार के दोगला क्रांतिकारी जनता के बीच में अब क्या मुंह लेकर दिखाने जाएगा, यह बड़ी प्रतिक्रिया है। मतलब jairam mahto को लेकर के जो है जो समर्थक हैं वो जिंदाबाद लिख रहे हैं। लेकिन अगला कमेंट है, रिजवान गद्दार है, टाइगर को धोखा दिया। यह बड़ा प्रतिक्रिया है, यह जगदीश वर्मा की तरफ से आया है। अगला कमेंट जो है कुलदीप कुमार के महतो की तरफ से आया है, कोई दिक्कत नहीं, ये भाई निर्दलीय को सपोर्ट करेगा, यानी गांडे विधानसभा में जो लोग, ये लोग निर्दलीय को सपोर्ट करने के लिए बोल रहे हैं। अगला प्रतिक्रिया, रिजवान ये सच्चे सिपाही नहीं था, सच्चे सिपाही रहता तो चाहे कुछ भी हो जाता, दूसरा पार्टी नहीं जाता। यह बड़ा प्रतिक्रिया है, लोगों का आ रहा है। और यह मैं कमेंट आप लोग को पढ़ के बताने का प्रयास इस वजह से कर रहा हूँ, यही असली प्रतिक्रिया नज़र आता है। और लोग और भी लिख रहे हैं, ये पैसा में बिकने वाले लोग हैं। और लोग लिख रहे हैं पचास साठ लोग लाख में बिक गया, मतलब कितना में डील हुआ यह भी इन लोगों को पता चल गया है। और बता देखते हैं, और बहुत बड़ी बड़ी जो है बहुत सारे कमेंट आए हैं, सबको पढ़ना बहुत सम, सारा समय लग जाएगा, लेकिन आप समझ ही गए होंगे कि Rizwan krantikari को लेकर के लोग क्या सोच रहे हैं, कैसी जो है प्रतिक्रिया दे रहे हैं उनको लेकर के पूरे राज्य भर में और पूरे जितने भी jairam mahto के समर्थक इसी प्रकार के कमेंट में लिख रहे हैं। और आपको बता दें कि यह जानना आप लोगों के लिए ज़रूरी था और मेरे लिए भी ज़रूरी था, क्योंकि कमेंट बॉक्स ही असली प्रतिक्रिया का जो है बॉक्स होता है।
तो देखा आपने यह प्रतिक्रिया, यह प्रतिक्रिया सारे जो व्यूवर्स हैं, देखने वाले झारखंड के लोग हैं और ख़ास करके जे एल के एम के समर्थक हैं, ये पार्टी के समर्थक हैं, उनका ये प्रतिक्रिया था। और इन प्रतिक्रियाओं को लेकर के आप क्या सोचते हैं, कि आप क्या प्रतिक्रिया रखते हैं, कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमें ज़रूर बताएं। और एक चीज़ और बता दें, इस प्रतिक्रिया को जानना यह भी जरूरी था कि आखिर जे एल के एम पार्टी को छोड़ने के बाद Rizwan krantikari का आखिर किस प्रकार प्रतिक्रिया आ रहा है, उनके बारे में लोग क्या सोच रहे हैं, क्या लिख रहे हैं, यह आपको पता चले। इसी के उद्देश्य से यह वीडियो बनाया गया था।